Welcome बच्चों, हम सॉल्व कर रहे हैं अभ्यास कार्य पुस्तिका गणित कक्षा 8 पाठ 4 सर्वसमिकाएं। आज हम सॉल्व करने वाले हैं प्रश्न संख्या 21 से लेकर 30 तक। चलिए फटाफट से अपने प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न हमसे कह रहा है कि नौ सौ संतानवे का घन का मान सर्वसमिका के प्रयोग से ज्ञात कीजिए। तो हम लिखेंगे नौ सौ संतानवे का क्यूब बराबर, हम इसको लिख सकते हैं कैसे बच्चों, एक हजार ऋण तीन का होल क्यूब। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ए माइनस बी के होल क्यूब के फॉर्म में आ गया। अब हम उस फॉर्मूले का यूज करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा एक हजार का घन ऋण तीन का घन ऋण तीन गुणे एक हजार गुणे तीन ब्रैकेट में एक हजार ऋण तीन। यहाँ हमारा हो जाएगा, देखिए अब यहाँ पे देखिए बच्चों, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, उसके बाद हमारा आ जाएगा अरब। तो एक अरब क्या हो गया, एक अरब ऋण तीन का घन सत्ताईस ऋण नौ हजार गुणे नौ सौ सत्तानवे। यहाँ हमारा हो जाएगा बच्चों देखिए नवासी लाख तिहत्तर हजार। तो ये हो गया हमारा एक अरब ऋण सत्ताईस ऋण नवासी लाख तिहत्तर हजार। आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, देखिए पहले हम कॉमा लगा लेते हैं। देखिए आंसर हमारा आ जाएगा निन्यानवे करोड़ दस लाख छब्बीस हजार नौ सौ तिहत्तर, निन्यानवे करोड़ दस लाख छब्बीस हजार नौ सौ तिहत्तर। नेक्स्ट इसी तरह का प्रश्न हमसे कह रहा है कि चार सौ निन्यानवे का घन का मान सर्वसमिका के प्रयोग से ज्ञात कीजिए। तो चार सौ निन्यानवे के घन को हम लिख सकते हैं पांच सौ ऋण एक का घन। तो ये फिर हमारा ए माइनस बी का होल क्यूब के फॉर्मूले में आ गया। तो ये हो जाएगा पांच सौ का घन ऋण एक का घन ऋण तीन गुणे पांच सौ गुणे एक ब्रैकेट में पांच सौ ऋण एक। ये हमारा हो जाएगा बच्चों देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ बारह करोड़ पचास लाख। आया कैसे, देखिए इसको हम निकालते कैसे हैं, पांच का आपका हो गया एक सौ पच्चीस घन और ये दो शून्य है तो दो शून्य का घन यानी एक बार दो शून्य, दो बार दो शून्य और तीन बार दो शून्य, इस तरह हम इसको निकालते हैं। तो माइनस आपका हो गया ऋण एक ऋण पंद्रह सौ गुणे चार सौ निन्यानवे। तो ये हो गया हमारा बारह करोड़ पचास लाख ऋण एक ऋण सात सात लाख अड़तालीस हजार पांच सौ। हम घटाएंगे तो क्या आ जाएगा बच्चों, बारह करोड़ बयालीस लाख इक्यावन हजार चार सौ निन्यानवे। तो चार सौ निन्यानवे का घन क्या हो जाएगा, बारह करोड़ बयालीस लाख इक्यावन हजार चार सौ निन्यानवे। देखिए बच्चों इधर भी हमारा क्या है, A plus B plus C, और इधर भी क्या है, A plus B plus C, यानी A plus B plus C का वर्ग इन्होंने यहाँ पर ज्यामितीय तरीके से बनाया। अब ध्यान देंगे नीचे देखिए, नीचे हमसे पूछ रहा है कि ये भूरे रंग का क्षेत्रफल कितना है। तो देखिए ये भूरे वाले का क्षेत्रफल कितना है, भूरे वाले का क्षेत्रफल यहाँ भी ए है और यहाँ भी ए है, तो ये वर्ग है, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर, भुजा का वर्ग। तो हम यहाँ पे लिख देंगे ए स्क्वायर। फिर हमसे कह रहा है सफेद वाले वर्ग का क्षेत्रफल, तो देखिए सफेद वाला वर्ग यहाँ है, इसकी दोनों भुजा बी है, तो ये क्या हो जाएगा, बी का स्क्वायर, लिखा भी है बच्चों, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी का स्क्वायर। फिर कह रहा है काले वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल बताइए। तो देखिए ये जो काला वाला है यहाँ भी सी है और यहाँ भी सी है, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, सी का वर्ग। तो यहाँ पे हम लिख देंगे काले वाले क्षेत्रफल का सी का वर्ग। अब दो हरे वाले हैं, इनका क्षेत्रफल क्या है, तो देखिए एक हरे वाले का क्षेत्रफल क्या है, देखिए ये है बी और ये है ए, यहाँ पे ये है ए और ये है बी। तो क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या बनेगा बच्चों, लंबाई गुणे चौड़ाई यानी ए बी। अब एक ए बी इसका और एक ए बी इसका यानी दो ए बी। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो ए बी। अब कह रहा है गुलाबी वाले का क्षेत्रफल बताइए दोनों का, तो ध्यान देंगे, देखिए गुलाबी वाला है, इधर क्या है, ये बी है और ये सी है, यहाँ पे ये सी है और ये बी है, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, बी इंटू सी। अब दो है तो दो बी सी, तो हम यहाँ पे लिख देंगे दो बी सी। फिर कह रहा है पीले वाले का क्षेत्रफल बताइए, तो देखिए पीले वाले में ये सी है और ये ए है और यहाँ पे लिखा भी है ए सी और ए सी, तो हम इसको सी ए लिखेंगे क्योंकि हमारे फॉर्मूले में सी ए आता है, तो ए सी भी लिख सकते हैं, सी ए भी लिख सकते हैं। लंबाई गुणे चौड़ाई, तो क्या हो जाएगा सी ए। तो हमने यहाँ पे लिखा दोनों पीले वाले का क्षेत्रफल टू सी ए। अब सबको जोड़ देंगे तो क्या बनेगा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. यानी देखिए हमारा वो जो फॉर्मूला हम पढ़ते हैं वो यहाँ पर आ गया। अब इसी के आधार पर हमको प्रश्नों को हल करना। हमसे कह रहा है P plus two Q plus two R का स्क्वायर का प्रसार कीजिए। तो हम यही वाला फॉर्मूला बच्चों यहाँ लगाएंगे, तो ये हो जाएगा P का वर्ग धन टू क्यू का वर्ग धन टू आर का वर्ग धन दो गुणे P गुणे दो Q फिर दो गुणे दो क्यू गुणे दो आर धन दो पी गुणे दो आर. हल करेंगे, पी का वर्ग धन चार क्यू का वर्ग धन चार आर का वर्ग धन चार पी क्यू धन आठ क्यू आर धन चार पी आर। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों। ए ऋण बी बटा दो धन दो सी बटा तीन का वर्ग का प्रसार कीजिए। तो पहले हम उसको a plus B plus C के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे बच्चों। कैसे करेंगे देखिए, हम इसको ए प्लस ब्रैकेट में ऋण बी बटा दो धन दो, दो सी बटा तीन का स्क्वायर। तो अब हम फॉर्मूला लगाएंगे तो हो जाएगा ए का वर्ग धन ऋण बी बटा दो का वर्ग धन दो सी बटा तीन का वर्ग धन दो गुणे ए गुणे ऋण बी बटा दो धन दो ऋण बी बटा दो गुणे दो सी बटा तीन धन दो ए गुणे दो सी बटा तीन। तो ध्यान देंगे, अब देखिए यहाँ पे आपका इस दो से ये दो कट जाएगा, इस दो से ये दो कट जाएगा। तो अब जब हम हल करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए का वर्ग धन बी का वर्ग बटा चार धन चार सी का वर्ग बटा नौ ऋण नौ ए बी ऋण ए बी, देखिए यहां से आगे हमारा ऋण ए बी ऋण दो बटा तीन बी सी धन चार बटा तीन सी ए, ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट हमसे कह रहा है x plus x धन y बटा दो ऋण z बटा पांच का वर्ग का प्रसार कीजिए। तो इसको भी पहले हम कन्वर्ट कर लेंगे, हो जाएगा x धन y बटा दो धन ऋण z बटा पांच का वर्ग। तो ये हो जाएगा x का वर्ग धन y बटा दो का वर्ग धन ऋण z बटा पांच का वर्ग धन दो गुणे x गुणे y बटा दो धन दो y बटा दो, दो गुणे y बटा दो गुणे ऋण z बटा पांच धन दो गुणे ऋण z बटा पांच गुणे x। तो यहाँ पे देखिए इस दो से ये दो कट जाएगा और इस दो से ये दो कट जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा बच्चों, आंसर आ जाएगा x का वर्ग धन y का वर्ग बटा चार धन z का वर्ग बटा पच्चीस धन एक्स वाई ऋण वाई जेड बटा पांच ऋण दो बटा पांच जेड एक्स। फिर कह रहा है a minus B minus C का होल स्क्वायर का प्रसार कीजिए। तो हम इसको पहले कन्वर्ट करेंगे बच्चों, ये हो जाएगा a plus bracket में माइनस बी प्लस ब्रैकेट में माइनस सी का होल स्क्वायर। ये हो जाएगा a square plus minus B का whole square plus minus C का whole square plus two into A into minus B plus two into minus B into minus C plus two into minus C into A. Answer क्या आ जाएगा? A square plus B square plus C square minus two A B plus two B C minus two C A. Next हमसे कह रहा है एक वर्गाकार क्षेत्र का क्षेत्रफल two x square plus y square plus eight z square minus two root two x y plus four root two y z minus eight x square वर्ग इकाई है। तो इसकी भुजा ज्ञात कीजिए। तो हमें पता है कि वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुणे भुजा यानी भुजा का वर्ग। तो इधर हम रख देंगे भुजा का वर्ग और इधर क्या रखेंगे, यही आप ना यहाँ पे से लिख देंगे two x square plus y square plus eight z square minus two root two x y plus four root two y z minus eight x square. अब देखिए बच्चों, इसको हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा किस फॉर्म में। अभी हमने जो यहाँ पर ये फॉर्मूला निकाला है, ये फॉर्मूला जो अभी हमने निकाला है इसी के फॉर्म में हमको इसको कन्वर्ट करना है। चलिए, तो यहाँ पे देखिए हो जाएगा हमारा रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। इसको अगर हम कन्वर्ट करें टू एक्स स्क्वायर को तो हम लिख सकते हैं रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। इसको हम लिख सकते हैं प्लस माइनस वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे हम लिख सकते हैं plus two into root two z का होल स्क्वायर, यानी इसको हमने जेड बना दिया। अब देखिए ये बन गया ए, ये बन गया बी, ये बन गया सी। यहाँ पे हो जाएगा हमारा प्लस, देखिए यहाँ पे मैंने इसी चीज को नीचे लिख दिया ताकि आपको ज्यादा क्लियर समझ में आए, plus two into root x into minus y, ठीक, plus two into minus y into minus two root two z, यानी हमने यहाँ इसको क्या लिखा, इसको हमने यहाँ a plus B plus C के होल स्क्वायर के फार्मूले में। तो देखिए ये हो गया हमारा ए स्क्वायर प्लस ये हो गया बी स्क्वायर प्लस ये हो गया सी स्क्वायर। अब यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा प्लस टू ए बी, तो हमने यहाँ पे रखा टू, ए की जगह हमने रखा और बी की जगह हमने रखा माइनस वाई, ठीक। यहाँ हो जाएगा प्लस टू बी सी, तो देखिए यहाँ हमने रखा टू, बी की जगह रखा हमने माइनस वाई और सी की जगह हमने रखा minus two root two z. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस टू सी ए, तो हम यहाँ पे सी रखेंगे, तो हमने यहाँ पे रखा two into minus two root two z into root two x, ठीक है। वही चीज यहाँ पे मैंने लिखी, यहाँ थोड़ा छोटा हो गया था तो इसलिए मैंने यहाँ पे बड़े में लिख दी। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो अगर हम इसको चेंज करें तो क्या आ जाएगा हमारा ए।
A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या आ जाएगा बच्चों, यहाँ पे हमारा आ जाएगा, देखिए इसको मैं लिख देती हूँ, a यानी हो जाएगा हमारा root two x plus minus y plus minus two root two z का होल स्क्वायर, यही आएगा। इसको ही कन्वर्ट करके यहाँ पे मैंने लिखा है, देखिए तो ये आपका किसका फॉर्मूला बनेगा, a plus B plus C का होल स्क्वायर। तो a क्या था हमारा रूट टू एक्स, b क्या था माइनस वाई, c क्या था minus two root two z. तो यही हमने यहाँ पे रखा और इसी को कन्वर्ट करके हमने यहाँ पे लिख दिया है। तो ये हो गया root two x minus y minus two root two z का होल स्क्वायर। अब इधर भी स्क्वायर है तो ये स्क्वायर इस स्क्वायर से कट जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, भुजा बराबर हो जाएगा root two x minus y minus two root two z. ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों। ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, एक बार फिर से मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ। देखिए सबसे पहले हमने क्या किया बच्चों कि इसका यहाँ पे मान रख दिया, फिर हमने इसको कन्वर्ट किया a plus B plus C के होल स्क्वायर के फॉर्मूले के रूप में। तो हमने इसको कन्वर्ट किया a square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, इस फॉर्म में कन्वर्ट किया। तो हमारा जो आंसर आ गया वो क्या आ गया, a plus B plus C का होल स्क्वायर के फॉर्म में। अब इसको हमने करेक्ट करके यहाँ पे लिखा, ये जो आपके चिन्ह है ये प्लस माइनस मिलके माइनस बन जाएगा, ये प्लस माइनस मिलके माइनस बन जाएगा। तो हमारा क्या आ जाएगा, root two x minus y minus two root two z का होल स्क्वायर। अब स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो भुजा हो जाएगी root two x minus y minus two root two z. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक वर्ग की भुजा x minus two y plus five z, तो इस वर्गाकार आकृति का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो हमें पता है कि क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का वर्ग, यानी x minus two y plus five z का होल स्क्वायर। अब इसे पहले हम कन्वर्ट करेंगे प्लस के फॉर्म में, तो हो जाएगा x plus minus two y plus five z का होल स्क्वायर। तो क्या होगा, x square plus minus two y का whole square plus five z का square plus two into x into minus two y plus two into minus two y into five z plus two into यहाँ पे थोड़ा सा गलत है बच्चों, यहाँ पे ये फाइव नहीं रहेगा, ये फाइव रहेगा, फाइव जेड इंटू एक्स। अब आप एक्स सी ए होगा ना, तो फाइव जेड इंटू एक्स, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा x square plus four y square plus twenty five z square minus four x y minus twenty y z plus ten z x, ये हमारा आंसर हो जाएगा बच्चों। नेक्स्ट हमसे कह रहा है फिलिंग द ब्लैंक्स हमें करने थे। ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी। अब हमको इसका पक्षांतर करना है, three A B A plus B का पक्षांतर करने पे पक्षांतर कर दिया तो क्या हो गया, ए प्लस बी का whole cube minus three A B bracket में ए प्लस बी बराबर A cube plus B cube. अब यहाँ पे बी क्यूब तो हमें भरना ही था, तो अब A cube plus B cube को इन्होंने क्या लिखा, ए प्लस बी को कॉमन ले लिया है। जब ए प्लस बी को कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचा, ए प्लस बी का whole square minus three A B. अब क्या हो गया, A cube plus B cube हो गया ए प्लस बी का whole cube minus three A B bracket में ए प्लस बी। सेम यही चीज इन्होंने फिर से यहाँ पे रिपीट करके दिखाई है बच्चों। देखिए ए प्लस बी को कॉमन ले लिया तो अंदर क्या हो गया, ए प्लस बी का whole square minus three A B. फिर ए प्लस बी, अब अंदर हम इसको सॉल्व करेंगे, ए प्लस बी के होल स्क्वायर को A square plus B square plus two A B plus minus three A B, ठीक है। अब यहाँ पे प्लस लिखा था तो इसलिए मैंने माइनस यहाँ लिख दिया, हालांकि यहाँ माइनस होना चाहिए। तो ए प्लस बी ब्रैकेट में दूसरे माइनस ए बी, अब माइनस ए बी कहाँ से आया, देखिए यहाँ पे माइनस थ्री ए बी था और यहाँ पे प्लस टू ए बी था, इसमें से ये घट गया और आंसर क्या आया, माइनस ए बी। तो फॉर्मूला क्या बना, A cube plus B cube is equal to A plus B bracket में A square minus A B plus B square. तो हमने सीखा कि A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी का whole cube minus three A B bracket में ए प्लस बी। दूसरा फॉर्मूला जो हमने बनाया, A cube plus B cube हो जाएगा ए प्लस बी दूसरे ब्रैकेट में A square minus A B plus B square. तो इस फॉर्मूले से आगे के प्रश्नों को हम हल करेंगे बच्चों। यहाँ पर हमारा ये वीडियो समाप्त होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।